हेलो और वेल्कम टू न्यूस्वन एलवन मैं हूँ पूचा वर्बाव बॉलीवर्ड में फिटनेस और ग्लामर दोनों की साथ बात की जाये तो दिसा पटानी का चहरा सामने आता है यहां तकि दिसा अपने फिल्मों के स्टन्ट भी खुरी करती हैं रोजाना तकरीबन दो से तीन घंटे वो जिम में बिताती हैं हर तरह से अपनी फिटनेस का ध्यान रखने की कवायद में रहती हैं दिसा ने मिक्स्ट मार्सल आर्ट्स की भी ट्रेनिंग लिया लेकिन क्या आ इस वज़े से मेरी याददास छे महीने के लिए चली गए दिसा ने बताया कि छे महीने के लिए अपनी जिंदगी को भूल गई थी वो मुझे कुछ याद नहीं था इसके बाद भी दिसा ने जिमनास्टिक और मिक्स्ट मार्सल आर्ट्स की ट्रेनिंग पूरी की दिसा ने अखुबार्च से कहा कि जब भी वो सुटिंग नहीं करती तो जिमनास्टिक और मार्सल आर्ट्स में समय बिताती हैं मिक्स मार्सल काफी आसान है जिमनास्ट की प्रोजेक्स रोज सुरू करती हैं मेरा मानना है कि जब कुछ हड़िया टूटेगी तब जाकर आप कहीं बता दें कि भारत की सुटिंग के दरान दिसा को घुटने में भी चोट लगी थी दिसा भारत की बाद जल्द मुहस सूरी की अगली फिल्म में दिखाई देंगे इस फिल्म का नाम मंगल है हाली में इस फिल्म के कुछ सीन मौरिसस में सूट किये गए है इसमें वो अंडर वाटर सीन करती हुई नजर आई है पहली बार दिसा और आदित्य एक साथ किसी फिल्म का हिस्सा बनने जा रहा है मंगल दोहजार बीस में वैलन्टाइन डे के मौके पर रिलीज होंगी दिसा अपने प्रोफेशनल लाइफ में ज्यादा नीजी जिन्दगी को लेकर चर्चे में रहती है दिसा और टाइगर दोनों कई बार देट पर स्पॉट किये जाते है वैसे दिसा के घायल हुने की खबर अकसर आती रहती है दिनों मंगल के सेट पर ऐसी खबरे आई थी कि वो स्टंट करते हुए घायल हो गई थी दिसा ने इस फिल्म के लिए ट्रेनिंग दिली है दिसा पटानी की फिटनेस फोटो और वीडियो सोशल मीडिया पर जम कर वालर होती रहती है खुबसूरती के मामले में भी दिसा किसी से कम नहीं है उनके हर तस्वीर लाकों की संक्या में देखी और पसंद किये जाती है खिलाल इतना ही तमाम ऐसे ही खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन का बटन दवाएं